लीजिए जी, आज मैं फिर से आपके लिए नाश्ते की एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम सामग्री के साथ आप इसे बना सकते हैं और ये टेस्ट में इतनी लाजवाब है ना फ्रेंड्स, बच्चे हो या बूढ़े एक बार इसे खाएंगे ना हफ्ता भर बस यही नाश्ता खाना पसंद करेंगे। Hello friends, welcome back to myshaz kitchen. आज हम बनाएंगे भीगे हुए काले चने और मेथी का एक अलग तरह का नाश्ता जो बाहर से है कुरकुरा, अंदर से है सॉफ्ट और खाने में है बहुत बहुत ज़्यादा मज़ेदार। तो आज का वीडियो एंड तक देखिए और पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करना मत भूले। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो आज के मज़ेदार नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक चूड़ी इतनी मेथी को तोड़ लिया, उसके बाद दो से तीन पानी से इसे धो लिया है और इसे एक कपड़े में डाल करके ना इस तरह से हम इसे पोंछ लेंगे। जितना इसमें पानी कम रहेगा उतना ही अच्छा होगा फ्रेंड्स। और इसे पोंछने के बाद ना नाइफ से इसे हमें कट करना है, हो सके उतना बारीक बारीक इसे कट कर लीजिए। देखिए अगर आप इसे कट करना नहीं चाहते तो वैसे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मेथी को कट कर लिया। इसके बाद मैंने यहाँ पर देखिए दो कप इतने आ, काले चने रात में ही भिगा लिए थे और ये अच्छे से भीग चुके हैं फ्रेंड्स। आ, हमें काले चने को चार से पाँच घंटे तक भिगा करके लेना होगा। तो इस चने को डायरेक्टली हम अभी एक मिक्सी के जार में डाल देंगे, पानी नहीं डालना है, बस चने इसमें डाल दीजिए। इसी के साथ हमें कुछ चीज़ें इसमें ऐड करनी है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर पाँच से छः हरी मिर्चियाँ इसमें डाली है। तीखा आप अपने हिसाब से रखें और थोड़ा सा धो करके हरा धनिया भी डाल देंगे। और अभी इसे बढ़िया सा पीस लेना है। इसे पीसते वक्त ना हो सके तो बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल ना करें, फिर भी अगर आपको ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी डाल करके इस तरह से इसे बढ़िया सा पीस लीजिए। यहाँ पर ये हमारा चने का मिक्सचर अच्छे से पीस करके रेडी है फ्रेंड्स। तो इसमें कुछ चीज़ें हम ऐड करेंगे। तो एक medium size की बारीक कटी हुई प्याज मैंने इसमें डाल दी है। इसी के साथ आधा चम्मच इतना garam masala इसमें डालेंगे और अभी हम इसमें डालना है आधा चम्मच इतना साबुत जीरा। देखिए साबुत जीरा आपके पास नहीं है तो जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। और एक चौथाई चम्मच इतना हल्दी पाउडर डालेंगे, अच्छा सा इस नाश्ते को कलर भी आएगा। और अभी मैंने डाला है इसमें एक चम्मच इतना नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें और जो मेथी हमने कट करके रखी थी ना वो भी इसमें डाल देंगे। अभी हमें इसमें बाइंडिंग के लिए डालना है दो टेबलस्पून इतना बेसन। देखिए अगर आप मेथी में वगैरह पानी ज़्यादा रखते हो तो आपको यहाँ पर ज़्यादा बेसन इस्तेमाल करना पड़ेगा, लेकिन मैंने यहाँ पर दो टेबलस्पून इतना ही बेसन इसमें डाल दिया है फ्रेंड्स। और अभी हमें इसमें ऐड करना है आधे नींबू का जूस। थोड़ा सा खट्टा इस नाश्ते में हम रखेंगे ना तो ये नाश्ता खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स। और बस सारी चीज़ों को अच्छे से यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्सचर हमारा नाश्ते का बन करके तैयार है। तो बस थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथ में ले करके अभी हमें इसे बढ़िया सा शेप देना है। हमेशा से मैं इसे राउंड शेप में बनाती हूँ फ्रेंड्स, लेकिन आज मैं इसे थोड़ा सा लंबे ओवल शेप में बना लूँगी। आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं, लेकिन इसे ज़्यादा जाड़ा मत रखिएगा।
आधे इंच की जाड़ी बस सफिशिएंट है। ये देखिए, इसे अगर आप ज़्यादा मोटा रखेंगे ना तो ऊपर की साइड तो इसकी क्रिस्पी हो जाएगी, बट ये अंदर का बहुत ज़्यादा इसका लेयर मोटा होगा, जिससे ये खाने में उतना अच्छा नहीं लगेगा फ्रेंड्स। तो इसीलिए ना इसे हो सके उतना पतला ही रखें और इसे एक बार शेप देने के बाद ना प्लेट में बिल्कुल निकाल कर मत रखिएगा, डायरेक्टली इसे fry करने के लिए ऑयल में डाल दीजिए। यानी एक एक कटलेट्स को बना लीजिए और इसे fry कर लीजिए। यहाँ पर मैं इस नाश्ते को अभी कटलेट्स ही बोलूँगी, आप क्या बोलना चाहते हैं आपकी मर्ज़ी। और ऑयल मैंने पहले से ही यहाँ पर गर्म कर लिया था, गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर मीडियम टू हाई के बीच का रखा है और एक एक कटलेट्स को शेप देते जाएंगे और ऑयल में इसे धीरे से इस तरह से डालते जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप इस कटलेट्स को fry करने के लिए हो सके तो चौड़े पैन का इस्तेमाल कीजिए ताकि ज़्यादा मात्रा में हम कटलेट्स को fry कर सकेंगे। देखिए एडजस्ट करके मैंने यहाँ पर पांच cutlets at a time fry कर लिए हैं फ्रेंड्स। यकीन मानिए ये नाश्ता जब आप खाएंगे ना तो किलो किलो मेथी ला करके बस इसी तरह का नाश्ता बनाना और खाना पसंद करेंगे। बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। तो बस इसे अलट पलट करके बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें fry करना है। गैस का फ्लेम वही रखिएगा हाई टू मीडियम के बीच का और बढ़िया सा इसे fry कर लीजिए। सच में फ्रेंड्स, ये रेसिपी जब आप घर पे बनाएंगे ना तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सर्च करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई। इससे पहले ही आप मेरे चैनल को subscribe कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आसानी से आप मेरा यूट्यूब चैनल सर्च कर सके। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा बढ़िया सा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। फर्स्ट बैच में मैंने आधे कटलेट्स fry कर लिए, अभी सेकेंड बैच में मैं आधे fry कर लूँगी। अगर आप इस तरह का चौड़े पैन का इस्तेमाल करते हैं तो एट ए टाइम आप सभी कटलेट्स भी fry कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी, आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिए और अपने दोस्त रिश्तेदारों में भी share कीजिए। और लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा आज का मज़ेदार नाश्ता बन करके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स और बहुत ही कम सामग्री के साथ ये बन करके तैयार होता है और ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये ज़्यादा ऑयल को नहीं सोखेगा, बहुत ही मस्त बनता है और बाहर से इसका पार्ट बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है और यह देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट है, मज़ेदार है, फ्लेवरफुल है। तो प्लीज़ आप इसे घर पे try कीजिए और पसंद आए तो like share subscribe कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। धन्यवाद।